Awesome, so welcome to this video. हम 10 मिनट में सीखेंगे आज के RSI क्या होता है, डिफरेंट लेवल्स ऑफ RSI क्या होते हैं एंड एक सिंपल स्ट्रैटेजी। अगर आपको RSI सीखने में इंटरेस्ट है ताकि आप trading अपनी बेहतर कर पाए तो ये video आपके लिए है। Let's start. Awesome. तो जब आप ट्रेडिंग व्यू पे आओगे, आपकी किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे एंड जब आप RSI ऐड करते हो तो नीचे एक इंडिकेटर आता है इस तरीके से। उस इंडिकेटर के सबसे पहले तो जाकर के सेटिंग्स चेंज करनी है, मैं जिस तरीके से अभी कर रहा हूं। So what I will do, I will go to this RSI and मैं इस पर्पल को ब्लू करके थोड़ा सा थिक कर दूंगा, something like this. Then next level मैं ये RSI बेसलाइन MA हटा दूंगा, मुझे मूविंग एवरेज नहीं चाहिए RSI पे। परफेक्ट, वो भी हट गया। Then I will remove this upper Bollinger band, lower Bollinger band, regular bullish, ये सारी चीजें मुझे नहीं चाहिए। अब ये हटाने के बाद में I will keep removing all these things. यहाँ पे मैं ये सारी चीजें हटा दूंगा। Then यहाँ पे RSI अपर बैंड आया, I will put there, uh, 70, क्या वो 70 रहने देते हैं। ये मिडिल बैंड या आपको यहाँ पे दिख रहा है उसे भी मैं हटा दूंगा। बैकग्राउंड फिल दिख रहा है उसे भी मैं हटा दूंगा। बुलिंजर बैंड बैकग्राउंड फिल दिख रहा है, मैं वो भी हटा दूंगा। ओवरबॉट एंड ओवरसोल्ड कंडीशन यहाँ पे दी हुई है, इसे भी मैं हटा दूंगा। We don't need all this, that's it. I will keep it very clean and इस लाइन को थोड़ा सा थिक कर दूंगा ताकि हमें क्लैरिटी रहे कि वो लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। So I will make it bit thicker and clearer. So आपने देखा कि मैंने क्या सेटिंग करा, मैंने सारी चीजें हटा दी, सिर्फ मैंने RSI रखा है, उसे थोड़ा डार्क किया है and then upper band and lower band रखा है, दैट्स इट एंड ओके। अब मैं आपको समझाता हूं कि RSI टूल होता क्या है एंड ये किस तरीके से काम करता है। So this can act like a multiple way, बहुत सारे तरीके हैं RSI को यूज करने के। उसमें से क्लासिक तरीका जो 1900 के बिगिनिंग में वेल्स वाइडर ने निकाला था, एंड वो क्या था, वो बड़ा सिंपल है। अगर आपका मेजर ट्रेंड अप है, मेजर ट्रेंड अप का मतलब होता है लेट्स से ये हमारा Uptrend है फ्रॉम दिस फेज।
यहां से लेकर के लेट्स से यहां तक हम मानते हैं कि हमारा अप ट्रेंड है, एंड उसके बाद में लेट्स से यहां से लेकर के करंट मार्केट तक हम मानते हैं कि हमारा अप ट्रेंड है, एंड ये जो बीच का फेज है this is not up trend, तो हम इसे कैंसिल कर देते हैं सो दैट हमें पता है कि हमें यहाँ पे ट्रेड नहीं देखना है। या सो ये जो दो फेज मैंने मार्क करे, बेसिक विजुअल अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से अप ट्रेंड मार्क करा। अब RSI का रोल क्या है वो मैं आपको बताता हूँ बड़ी आसान भाषा में, मजा आएगा आपको सीखने के लिए। सो RSI जब भी ये बॉटम 30 के लेवल पे आएगा, you can make it 35 as well. So जब भी ये 30 के लेवल पे आता है वो टाइम पे मार्केट जो है वो बॉटम बना सकता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे market came near to that 30-35 range and आप देखोगे मार्केट में एक अपस्विंग आया। फिर से एक बार मार्केट यहाँ पे आता है, यहाँ पे आप देखोगे वो रेंज में आता है, मार्केट अपस्विंग बनाता है। फिर से जब यहाँ पे आता है मार्केट 30-35 के रेंज में, it finally makes a bottom and it goes up, जो बॉटम आज तक हमने नहीं देखी है। So whenever prices go below 35, यहाँ पे ब्लैंक स्लाइड पे हम समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप देखोगे 0 टू 100 जो RSI का रेंज होता है वो हमने मार्क किया है। एंड इसके बाद में let's say will put a one line on 35 and will put one line on 75। I know it's not a orthodox classic numbers, 30-70 होता है वो सही नंबर है, पर मैंने पांच पांच पॉइंट ऊपर किया है because I think so Indian market में ये बेटर वर्क करता है 35, so I have done that on my own. अब यहाँ पे क्या होगा, मार्केट चल रहा है चल रहा है चल रहा है चल रहा है चल रहा है, ब्लैक कलर से करते, market is going up and down and up and down and up and down, and RSI जब 35 के नीचे आता है एंड फिर जब 35 के ऊपर जाता है, bang, that can be your bottom in the market. ये मार्केट में बॉटम हो सकता है एंड यहाँ पे ट्रेड किया जा सकता है। That's the basic rule of RSI. And then market जब वापस ऊपर जाता है एंड 75 के ऊपर जाता है, so maybe you can say your target is done, क्योंकि अप ट्रेंड में आप शॉर्ट नहीं करोगे, अप ट्रेंड में आप सिर्फ बाय करते हो। So 75 can be your target, it's one of the way to use it. या तो अगर और क्लैरिटी चाहिए 75 ही हटा दो, सिर्फ 35 पे फोकस करो, वो आपको और बेटर फोकस दे सकता है मार्केट में। So let's remove upper band also, let's focus on buy only strategy as of now in this particular video. So RSI के साथ में स्टॉक बाय कैसे करें, सिंपल भाषा में देखो, यहाँ पे और एक 35 कर देते हैं हम।
See this, market जब 35 के नीचे आया अप ट्रेंड में, बैंग दैट्स अ बाय। फिर से कहाँ पे आया 35 के नीचे, सी दिस, यहाँ पे बैंग दैट्स अ बाय। फिर से कहाँ पे आया, नहीं आया फिर कभी भी। पर ये एक लेवल था जहाँ पे 35 के नियर टू आया, बट चलो वो भी जाने दो। तो आपको पूरे ये ट्रेंड में सिर्फ आपको 2-3 बार बाय मिला। इफ यू सी दिस, तो आपको यहाँ पे बाय मिला पहला, लेट्स आपका स्टॉप लॉस हो गया। दूसरी बार मिला यहाँ पे, वो भी स्टॉप लॉस हो गया। जूम इन करके प्रॉपरली समझते हैं, घाई नहीं करते हैं। So let's go a bit slowly. वैसे तो मैंने 10 मिनट का video बोला है, पर एक, एक हाथ 2 मिनट ऊपर एडजस्ट कर लेना, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे पहला बाय हुआ विच गॉट स्टॉप लॉस। फिर यहाँ पे दूसरा बाय हुआ प्रॉपर 35 के नीचे विच गॉट स्टॉप लॉस। सो दो stop loss back to back हुए, लेकिन, लेकिन फिर जब ये तीसरा ट्रेड मिला, bang on, beautiful rally, and वहां पे ऑब्वियसली पुराने दो लॉसेस तो कवर हुए ही, but also you made a good money. अब यहाँ पे मैं ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं कर रहा हूँ टारगेट वगैरह दे करके, नहीं तो video एक अलग लेवल पे जाएगा। RSI समझते हैं, ठीक है। एंट्री आज, अ, समझते हैं, अगर आप कहोगे तो फुल video फिर से बनाएंगे RSI पे। ये देखो यहाँ पे जब ये मिला, एक ही ट्रेड मिला, no stop loss nothing, just see the movement कैसे चला ये, मैंने सर्कल करा है दोनों पे जब market 35 के नीचे आया था। Is it working fantastic? Yes. So this is one of the way, this is how RSI works. जब Uptrend में market, जब Uptrend में स्टॉक 35 के नीचे मिलता है आपको, बैंग दैट्स अ बाय। और एक आधा एग्जांपल देखते हैं हम। Let's open the stock, energy है, एंटरप्राइज खोलते हैं, या सो सी दिस, क्या ये हम एक मेजर Uptrend में है? Are we in a good uptrend? Can you see that uptrend, yes और नो? एक बेहतरीन खूबसूरत Uptrend है, आंसर इज यस। देन क्या होगा, जब जब ये market नियर टू 35 जोन आया, इसको हम RSI को और बड़ा करते हैं एंड प्राइसेस को भी बड़ा करते हैं। रेड करता हूं ताकि दिखे। ओके, सी दिस, जब जब यहाँ पे market उस रेंज में आया हमारे नियर 35, see the performance, just see this, fantastic. या देन फिर से हम 35 के नियर आने का वेट करेंगे, फिर से यहाँ पे आता है 35 के नियर, 35 के नियर market, सी दिस यहाँ पे अगेन सी दिस, हाँ। फिर जब नेक्स्ट टाइम यहाँ पे आता है, जो आपका स्टॉप लॉस ट्रेड है वो भी बहुत जरूरी होता है, मैं video बनाता हूँ तब दिखाना, नहीं तो ऐसा होता है कि सिद्धार्थ सर सारे ट्रेड चलते जो चलते हैं वो दिखाते हैं, ऐसा नहीं होता है। See this trade, this is your stop loss trade. यहाँ पे market आया एंड स्टॉप लॉस हो गया, इट्स ओवर। या सो हमेशा वो स्टॉप लॉस रख के ट्रेड करना है, बिना स्टॉप लॉस का आप ट्रेड नहीं कर सकते हो। So what is RSI? RSI is a simple tool जो आपको market में एंट्री सिग्नल दे सकता है सही लोकेशन पे एंड सही प्राइस पे। जब Uptrend होता है market में तब डेली चार्ट पे जब 35 के नीचे market आता है, bang, that's a good buy and already you have seen the result के किस तरीके से काम करता है। पीछे जाओगे, कोई भी चार्ट खोल लो, कहीं भी देख लो, बट Uptrend होना जरूरी है market में। अगर बिना Uptrend के करोगे तो नहीं चलेगा। विजुअल Uptrend होना चाहिए, विजुअल। इसको कई तरीके से डिफाइन करा जा सकता है Uptrend को, मूविंग एवरेज के साथ, RSI के साथ, वीकली चार्ट के साथ, ट्रेंड लाइन के साथ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ। उसके कई सारे रास्ते हो सकते हैं Uptrend को डिफाइन करने के लिए, पर सिंपल भाषा में इतना काफी है। Then अलग अलग लेवल्स समझ लेते, ये हो गया आपका what is RSI in strategy with RSI। अब अलग अलग लेवल्स हम समझ लेते हैं RSI के क्या होंगे। सो, एक तो मैंने आपको दिखा दिया जो वन ऑफ द मेरा फेवरेट है वो है 35 ओनली, ठीक है। Second maybe you can use it 75। अब अभी के लिए शॉर्टिंग को हटा देते हैं, let's let's not get into the shorting part, सिर्फ बाय का सोचते हैं कि बाय कहाँ पे कर सकते हैं। सो बाय के लिए one is 35, one is 20, which is extreme extreme extreme, बहुत ही कम बार यहाँ पे ट्रेड्स मिलेंगे आपको 20 करते हो तो। लेकिन अगर ट्रेड मिला सो फिर वो ट्रेड भी ऐसा होगा, see this, you got that RSI 20 trade यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मिला ये जोन में। Market stock is at 125, 130, सवा सौ के आसपास और स्टॉक चल रहा है। दैट वेंट टू डायरेक्ट 4000। वापस आपको यहाँ पे स्टॉक मिला विच इज 1100 1200, एंड सी दिस market किस तरीके से वहां से ऊपर गया। So that's one more level which is very rarely used. आप देखोगे तो कितने साल में कितने ट्रेड मिले, 2020 से लेके 24, दो ट्रेड, सिर्फ दो ट्रेड, बट दोनों ट्रेड की पावर आप देख चुके हो कि ये कैसा चला है। So it's very rare occasion के यहाँ पे आपको ट्रेड मिलेगा, बट जब मिलेगा तब मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छे चलते हैं। यहाँ पे भी आप देखोगे तो एक स्टॉप लॉस हुआ, but eventually it worked well. 30 वाला stock 42, but after the stop loss.
तो यहाँ पे एक डाइवर्जेंस ट्रेड अच्छा हो सकता था। This is a good bullish divergence. Also मैंने आपके लिए कुछ बड़ा प्लान किया है RSI के साथ में। Would you love this kind of video? Short video 10 minute में मैंने खत्म कर दिया आज, लेकिन क्या आप ऐसा कुछ देखना चाहोगे बड़ा video RSI पे? What is RSI, history of RSI, how to calculate RSI, understanding the key level 0 to 100, 30 70, 20 80, 40 60. Then what is RSI middle line crossover, what is good RSI setting for beginner, overbought oversold condition, divergence क्या होता है, two type of divergence, regular and hidden, different market RSI in different market trends, RSI in different time frame, adjusting RSI setting, day trading, swing trading, support resistance, volume, range bound market में कैसे यूज करना है, common RSI mistake to avoid, pros and cons, psychology and और भी बहुत कुछ मैंने आपके लिए सोच के रखा है। पर this video will go very long, maybe एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटे का भी वो video बन सकता है। क्या आप RSI पे फुल video देखना चाहोगे तो कमेंट करके बताना RSI full video, then will definitely try to make next time. अगर हजार से ज्यादा कमेंट आते हैं then हम वो बनाना चाहेंगे RSI पे लॉन्ग video. एंड ऑल्सो यहाँ पे 20 मैंने आपको बताया लेवल, इसके अलावा 40 भी यूज करा जा सकता है, जो मुझे पर्सनली 35 बेटर लगता है, but also you can use as 40। So जब market 40 पे आकर के सपोर्ट लेकर के जाए, that's your buy. Also you can use 50, जो ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है डिफॉल्ट सेटिंग में 50। सो 50 भी यूज करा जाता है कि अगर वो ब्रेकआउट होता है 50 के लेवल पे, then that's your buy. जैसे कि यहाँ पे ब्रेकआउट होता है, that's your buy. So these are the buy levels 20, 35, 40, 50। अलग अलग यूजेस है इनके, अलग अलग तरीकों से हम यूज कर सकते हैं इनको। एंड बाकी RSI पे फुल video देखना चाहोगे, नहीं देखना चाहोगे, एक आध मिनट, दो मिनट, तीन मिनट ऊपर हो गया होगा, but anyways I am super happy and pumped to make this short video for all of you. Comment करके जरूर बताना कि RSI पे फुल video या नहीं। बाकी अगले हफ्ते मिलता हूं, तब तक इसी तरीके से सीखते रहिए, क्योंकि एक दिन में नहीं होगा पर एक दिन जरूर हो जाएगा।